Welcome to theconcep. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Grouping of Capacitor के बारे में। यानी इससे पहले हम लोग पढ़े थे Capacitor क्या होता है, Capacitor का कितने प्रकार होता है, तो वहाँ पे देखे थे हम लोग parallel plate capacitor, spherical capacitor, cylindrical capacitor. तो इन्हीं Capacitors का अब हम लोग पढ़ेंगे grouping. Grouping को कॉम्बिनेशन भी कहते हैं, यानी Capacitor का कॉम्बिनेशन। कॉम्बिनेशन मतलब सजावट। तो Capacitor का सजावट क्यों करते हैं? तो देखो, जब किसी इक्विपमेंट में अगर हम लोगों को जितना माइक्रोफेराड का Capacity चाहिए और उतना माइक्रोफेराड का Capacitor मार्केट में अवेलेबल नहीं है, तो हम लोग grouping के सहारे से उतना माइक्रोफेराड का Capacitor हम लोग बना सकते हैं। तो उसके लिए मेनली तीन मेथड्स होता है, Parallel grouping, series grouping, कभी-कभी मिक्स्ड भी grouping कर देते हैं। तो इस तरह से हम लोगों को रिक्वायर्ड Capacitor मिलता है। Grouping of Capacitor का डिफिनेशन है, it is the combination of capacitors for desired capacity. यानी यह Capacitors का कॉम्बिनेशन है एक डिजायर्ड Capacity के लिए, यानी जितना Capacity हमको ज़रूरत है उतना Capacity के लिए जो कॉम्बिनेशन करते हैं Capacitor का, उसी को कहते हैं Grouping of Capacitor. तो देखो, मेनली तीन तरह का grouping होता है। यहाँ पे लिखे हैं methods of grouping, there are following methods of grouping. यानी पहले है Parallel grouping, फिर है Series grouping, फिर Parallel और Series का मिक्स grouping जो होता है उसको मिक्स grouping कहते हैं। यानी इसमें Parallel भी grouping होगा और Series भी grouping होगा। तो बारी बारी से हम लोग पहले पढ़ेंगे Parallel grouping के बारे में, फिर उसके बाद Series grouping के बारे में पढ़ेंगे, फिर इन दोनों का जो मिक्स होगा मिक्स grouping के बारे में पढ़ेंगे। नाउ हम लोग अब देखते हैं Parallel grouping. Parallel grouping का यहाँ डिफिनेशन लिखे हैं, in this type of grouping one plate of all the capacitors connected at one point and other plates at other common point. यानी इस तरह के grouping में हम लोग Capacitor का एक प्लेट किसी एक कॉमन पॉइंट पे जोड़ते हैं और दूसरे प्लेट को दूसरे कॉमन पॉइंट पे कनेक्ट करते हैं। तो इस तरह का जो कॉम्बिनेशन होता है, grouping होता है, इसको हम लोग Parallel grouping कहते हैं। ऐसे भी यहाँ फिगर से दिख रहा है कि Capacitor एक दूसरे का Parallel होगा, तो इसको हम लोग Parallel grouping कहेंगे। यहाँ तीन लिए हैं तो ऐसा नहीं कि तीन ही होता है, तीन से ज़्यादा भी Capacitor Parallel ही हो सकता है, या तीन से कम दो भी, कम से कम तो दो होगा ही, या दो से ज़्यादा जितना भी हो सके हम लोग Parallel grouping इस तरह से करते हैं। देखो यहाँ पे नोट करने वाली बातें क्या है कि यहाँ पे Parallel grouping में एक प्लेट किसी एक कॉमन पॉइंट पे कनेक्टेड रहता है जिसका Potential मान लेते हैं वी वन है, और दूसरा प्लेट किसी दूसरे कॉमन पॉइंट पे कनेक्टेड है, मान लेते हैं उसका Potential वी टू है। अब इन दोनों का डिफरेंस निकालें, Potential डिफरेंस, या इस पॉइंट और इस पॉइंट पे, तो Potential डिफरेंस मान लेते हैं कि V हुआ। तो जितने भी Capacitor है सबके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस भी होगा। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये याद रखना। अब इसका हम लोग equivalent पढ़ते हैं, Parallel grouping का equivalent यानी समतुल्य, यानी जब ये सारे Capacitor को पैरेलली अगर हम लोग कंबाइन किए हैं तो इसका इफेक्टिव Capacitance कितना होगा, उसी को कहते हैं Parallel equivalent. यानी पैरेलल जब Capacitor का grouping हो उन सभी का equivalent यानी समतुल्य जितना Capacity होगा वही Parallel equivalent कहलाता है। Parallel equivalent में है, इसका डेफिनेशन में लिखे हैं यहाँ, it is the single capacity that draws same charge is drawn by whole parallel combination from same source. यानी इसका Parallel equivalent जो Capacity होगा वो उतना ही चार्ज को ड्रॉ करेगा, उतना ही चार्ज उससे होकर के फ्लो करेगा जितना ये सारे Capacitor को मिलके जितना चार्ज फ्लो कर रहा है। मतलब अगर यहाँ पे Q चार्ज देते हैं तो यहाँ पे Q1, Q2, Q3 तीन सर्किट है, तीन में बढ़ जाएगा Q1, Q2, Q3 में। अगर इन सभी Capacitor का Parallel equivalent निकालें तो उतना ही Q चार्ज को वो ड्रॉज करेगा। तो वही इसका डेफिनेशन में लिखा हुआ है, it is the single capacity that draws same charge is drawn by whole parallel combination from the source. यहाँ पे एक पॉइंट लिखे हैं, all capacitor have same potential difference but different charges. अभी यहाँ पे बताए थे कि सभी Capacitor का पोटेंशियल डिफरेंस सेम होगा यानी भी भी होगा और सभी Capacitor का अलग अलग चार्ज होगा। अगर Q चार्ज यहाँ पे देंगे तो Q1, Q2, Q3 यहाँ तीन भागों में ये Q चार्ज बढ़ जाता है, यानी जितना Capacitor रहेगा उतना पार्ट्स में वो डिवाइड हो जाएगा। वही चीज यहाँ पे लिख दी है, all the capacitors have same potential difference but different charges. That is हम लोग कह सकते हैं कि अगर Q1 फर्स्ट Capacitor से होके गया तो हो जाएगा C1 भी, क्योंकि Q बराबर C भी हम लोग जानते हैं, तो C1 Capacitor से गया तो C1 भी। अगर C2 Capacitor से Q2 चार्ज गया तो Q2 बराबर C2 भी, Q3 बराबर C3 भी। अभी हम लोग पढ़े कि Parallel equivalent के बारे में। अब Parallel equivalent का एक्सप्रेशन कैसा होता है उसका एक्सप्रेशन हम लोग निकालते हैं। देखो इसका सिंपल है, सिर्फ सर्किट को ध्यान में रखना, इसका एक्सप्रेशन बहुत ही आसानी से डिराइव्ड हो जाएगा। मान लेते हैं कि यहाँ तीन Capacitor लिए हैं C1, C2, C3 और पोटेंशियल डिफरेंस है V, तो V पोटेंशियल डिफरेंस है तो सभी Capacitor का वही V पोटेंशियल डिफरेंस होगा, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस Parallel grouping में सभी Capacitor का सेम रहता है। अभी वहाँ नोट पे लिखे थे। तो मान लेते हैं कि इस सर्किट से अगर Q चार्ज फॉलो करता है, मान लेते हैं Q1, Q2, Q3 तीन चार्जेस में बढ़ गया ये तीनों, तो अब Q1 को लिखेंगे C1 भी, Q2 को लिखेंगे C2 भी, Q3 को लिखेंगे C3 भी। तो इस तरह से सभी चार्ज को लिख देंगे। उसके बाद Q बराबर हम लोग जानते हैं Q1 plus Q2 plus Q3, क्योंकि यही चार्ज जाके तीन हिस्सों में बढ़ जाता है, तो तीन हिस्सों में ये बटा जाके तो ये Q बराबर इन तीनों का सम होगा। तो बस उसके बाद उसका वैल्यू यहाँ से जो निकाले थे Q1, Q2, Q3 उसको रख देंगे, उसके बाद हम लोगों का एक्सप्रेशन डेराइव्ड हो जाएगा। तो उसी चीज़ को यहाँ पे लिख दिए हैं, assume three capacitor of capacity C1, C2, C3 in parallel with source V, यानी जिस सोर्स से कनेक्टेड है उसका पोटेंशियल डिफरेंस V है एज शोन, यहाँ पे जो दिख रहा है। Let total charge supplied Q, मान लेते हैं कि यहाँ पे Q चार्ज सप्लाई किया गया है, एंड चार्जेस टू देम, और उसके बाद इन सारे Capacitor को चार्ज दिया गया जो वो Q1, Q2, Q3। सो Q बराबर Q1 plus Q2 plus Q3 हो जाएगा। यहाँ पे फिगर में अभी बताए थे कि Q चार्ज दिए तो तीनों तीन हिस्सों में बटा, तो ये तीनों का सम Q के बराबर होगा। तो इसको मान लिया इक्वेशन वन। ऑल्सो अभी हम बताए थे Q1 लिखेंगे C1 भी, Q2 लिखेंगे C2 भी, Q3 लिखेंगे C3 भी, क्योंकि चार्ज बराबर होता है C भी, Q बराबर C भी, ये पहले हम लोग इसको देखे थे, डेराइव्ड किए थे ये फॉर्मूला भी। तो Q1 बराबर C1 भी, Q2 बराबर C2 भी, Q3 बराबर C3 भी। तो इसको इक्वेशन टू थ्री एंड फोर मान लिए। नाउ लेट CP, यानी CP equal to parallel equivalent, यानी CP को माने हम लोग इन सारे Capacitors का Parallel equivalent Capacity, यानी C1, C2, C3 Capacitor का equivalent Capacity CP माने। तो इसलिए जो चार्ज Q दिया गया है तो वह सिंगल चार्ज को ड्रॉ करेगा। अभी बताए थे इसका Parallel equivalent में, यानी Parallel equivalent का जो Capacitor होता है वो वही चार्ज को ड्रॉ करता है जो तीनों Capacitor मिलके करता है। तो तीनों Capacitor मिलके तो Q चार्ज ड्रॉ किया, तो इसलिए Q बराबर CP भी, इसको मान लिया इक्वेशन फाइव। तो हम लोग यहाँ पे करेंगे क्या कि Q1, Q2, Q3 का मान इन तीनों इक्वेशंस का इक्वेशन वन में रख देंगे और Q का मान यहाँ से इक्वेशन फाइव से रख देंगे। Putting the value of equation two three four five in one, यानी इक्वेशन टू थ्री फोर फाइव को इक्वेशन वन में पुट करेंगे तो यहाँ पे अभी बताए Q बराबर CP भी है, तो CP भी, Q1 का मान इक्वेशन टू से C1 भी, Q2 का मान इक्वेशन थ्री से C भी, Q3 का मान इक्वेशन फोर से C3 भी, ये सब सब्स्टिट्यूट कर दिए। अब यहाँ पे देखो भी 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 सब में है कॉमन, तो कॉमन ले लेंगे भी को, यहाँ भी एक भी है तो ये भी जितना भी कॉमन आएगा इससे कट जाएगा, तो CP बराबर हो जाएगा C1 plus C two plus C three, यानी Parallel equivalent हुआ Capacitor का C1 plus C two plus C three, ये जितना रहेगा C four C five C six, यानी जितना Capacitor है अल्जेब्रिक सम जो होगा सभी Capacitor का वही Parallel equivalent CP कहलाएगा। तो इस तरह से हम लोग इसका एक्सप्रेशन देख लिए। अब इस पे हम लोग कुछ डिस्कशन कर लेते हैं।
डिस्कशन में लिखे हैं कि Parallel equivalent बराबर होता है जितना भी Capacitor है सभी का अल्जेब्रिक सम, यानी सी पी बराबर C one plus C two plus C three plus C four plus dot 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 C N तक। अब अगला पॉइंट है कि C P, C P is greater than the greatest individual, यानी सी पी जो होगा इसमें जितना भी Capacitor होगा उसका जो सबसे बड़ा होगा उससे भी सी पी बड़ा होगा। मान लेते हैं कि C one, C two, C three तीन Capacitor है, इसमें से सबसे बड़ा सी वन है, तो सी वन से बड़ा होगा सी पी, यानी equivalent जो Capacitance है तो वो जितना भी ग्रेटेस्ट इंडिविजुअल यानी इंडिविजुअली जो सबसे बड़ा होगा उससे भी बड़ा होगा। It has no geometrical meaning, यानी ज्योमेट्रिकल शेप साइज पे ये डिपेंड नहीं करता है। It has no geometrical meaning. अगला पॉइंट है all the capacitors have same potential difference but different charges, यानी जितना भी Capacitor है सबका potential डिफरेंस सेम होगा, यानी सेम potential डिफरेंस होगा, लेकिन चार्जेस सब में अलग अलग सप्लाईज हुआ था। अभी हम लोग यहाँ फिगर में देखे थे कि सब में अलग अलग चार्ज है लेकिन सबका potential डिफरेंस सेम है भी। अगला पॉइंट है charge distributed in the ratio of capacity, यानी चार्ज का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो Capacity के रेशियो पे होता है, यानी जितना जिसका Capacity ज़्यादा होगा उस पर चार्ज ज़्यादा होगा, यानी जिस पे Capacity कम होगा उस पे चार्ज कम होगा। इसलिए Q1 is to Q2 is to Q3 equal to C one is to C two is to C three. Potential energy, देखो Potential Energy अगर हम निकालें तो C1 यानी फर्स्ट Capacitor का अगर हम लोग Potential Energy निकालें U1 मान लेते हैं तो half C one V square, second का निकालें half C two V square, third का निकालें half C three V square, तो उसी तरह से डॉट डॉट यू एन का यानी एन अगर Capacitor है उसका Potential Energy निकालें तो half C N V square हो जाएगा। अब इन सभी का हम लोग जोड़ें तो यहाँ पे एडिंग एड किए हुए हैं तो ये हो जाएगा U one plus U two plus U three dot dot U N बराबर यहाँ हाफ कॉमन है सब में, वी स्क्वायर भी कॉमन है, तो बचेगा C one plus C two plus C three plus dot dot C N. अब C one C two C three इस तरह का जो सम है ये Parallel सम हुआ, तो इसलिए इसको लिख सकते हैं सी पी। तो Potential Energy का अल्जेब्रिक सम हो गया half C P V square. Potential energy का equivalent एनर्जी है यूपी, तो यूपी बराबर U one plus U two plus U three dot dot U N बराबर इसको लिख सकते हैं half C P V square. यहाँ पे half C P V square लिख लेना, तो यहाँ हो गया यूपी बराबर half C P V square. तो इस तरह से हम लोग देखें कि Parallel grouping कैसे करते हैं और Parallel grouping का कुछ डिस्कशन करिए। अब अगले वीडियो में हम लोग Parallel grouping के कुछ क्वेश्चंस करेंगे, उसके बाद फिर Series grouping के बारे में पढ़ेंगे। Okay, thanks.